नहांश्कार दोस्तों अज फीर अब लोग के लिए एक और नहीं बीजनेस आइडिया के साथ आ गया हूं ये बिजनेस के बाद हम बताएंगे आप लोगो खजूर का बिजनेस के बारे में जो कि इतना सारा खजूर है उससे पहले मैं एक चीज आप लोगों को बताना चाहता हूं जो कि अभी सामने इत का सिजन आ रहा है इस टाइम खजूर का बहुत डिमांड रहता है तो आप लोग कौम करके ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा कैसे कमा सकते हैं ज्यादा ज्यादा होगा कितने तरह का होता है फ मेरे पास सबसे हम बताएंगे जो最 कम दंबला है सबसे और यह विक्री बहुत जदा देख सकते हैं आप कितना स्टॉक लगा हुआ दूसरा जागा में है मेरा माल पड़ा हुआ है यह अभी माल काल जाएगा बोलके इधर रखता हुआ है तो यह देखिए एक हजूर है सबसे कम नमबला यह 100 रुपया से लेकर 120 रुपया तक यह माल विक्री होता है हम हम इसको पाइकारे में और भी कम रेट में विक्री करते हैं अगर किसी को चाहिए तो नीचे में नमबर भी होगा और इसके बारे में डिटेल में डिटेल में एक और वीडियो भी होगा तो आप नीचे डिस्क्रिशन में में लिंक रहेगा आप जाके उस तो यह हो गया एक तरह का खजूर अभी यह देखिए उससे थोड़ा सा उपर यह वाला आपका मतलब पैकिंग के बारे में हम सबसे पहले आप लोगों को बता रहे हैं पारे में बसके बारे में बटाएंगे इसका विलू जाता है तो वह भी आप में बेचने के बाद कितिना मुनाफा हमा सबसे आपका ूऑ मेरे पास यह मार्केट में 110-120 đang में भीक्रिय होता है तो इसको हम बहुत ही कम रेट में विक्रिय करते तो इससे आगे बाढ़ते और थोड़ा से ऊपर यह देखिए जकाया जकाया है यह ब्रान का नम तो यह खजूर है प्लेट खजूर बोलते हैं इसको इसको बोलते हैं प्लेट खजूर जो इसका रेट तो पॉपर रेट हम नहीं किसी का भी नहीं बता सकते हैं आप किसी को लेना होगा तो कॉंटेक करने के बाद या तो मैं वहार साब करने के यह बहुत कम मिल जाए आपको अच्छा कासा मिलेगा इसका भी आपका जैसे इसका आपका 14 किलोगा यह कटून ठीक है उससे अभी थोड़ा और इससे महझा में जाते हैं इसको बोलते हैं बैट और यह जो भी खजूर हम दिखा रहे हैं कोई लोकल खजूर नहीं है यह शारा फूर्य एंटरशूर it सट्राशूर का खजूर फूरा खजूर बेचके आप मेना में हजारों से लेखाएं लखों μα कमा सकते हों तो मोटा मोटी एक तो लेकिन अभी खिलाल यह नहीं है अभी सामने रोजा का सीजन आ रहा है तो यह इसका बहुत सब्सक्राइब कुछ आएगा उसका भी वीडियो में अगले पार्ट में बनाऊंगा जिसमें आपका किमिया खजूर के बारे में और अलू उसके बाद और भी हर तरह का खजूर के बारे में आगे आप लोगों को बताएंगे तो यह देखिए इसका और चीज है इसका धक्कन जो है एकदम पूरा फुल सील है वह आपका कोल्डिंग के जैसे होता है इसको आप ऐसे खीचोगे तो यह खुलेगा उसको पर एक और क्या ऐसे रहता है यह हो गया ठीक है अभी प्रचल के vit Laard fact जाता है रहेंगा तो इससको इसको बनेतृष्ट्वत तो यह खुल साथा है बहूती बहुती बहू Fresh quality का माल है कुछ भी नहीं है तो इसका इसका मार्केट इसमें देखिए यह ऐसे ब्रांच लगा रहता है ठीक है ऐसे समझ में आ जाएगा कि खजूर है एकदम पुरा डाल में लगा हुआ इसलिए हमारा बंगाल में इसको डाल खजूर बोलते हैं ठीक है इसका एक्चुल नाम है ब्रां हो जाएगे इसका भी देख लिए आप लोग तीन ब्राइटी रहेगा तो इसको मार्केट में कितना में बिक्री होता है आम बता देंदें 200 से ले करके 300 तक यह बिक्री होता है और यह हमारे पास बहुत ही कम रेट में इसमें आपको बहुत है अच्छा खासा पॉफिट मिल लेकिन उसके लिए आपको और होना पड़ेगा उतना बड़ा बड़ा ओडर होगा तो आल ओबर इंडिया में कहीं पर भी आप देख रहे हों तो वहां तक आपका माल फिरी डेलिवरी में पहुंच जाए और क्याशन डेलिवरी दोनों होगा लेकिन वह चीज आपको ओडर के ऊपर डिपेंड करेंगे कि आपकी ओडर कितना है उसके बेजिस पर आपका फिरी होगा कि मतलब चार्जेश लगेगा वह हम करके आप कांटक करो तो हम बता देंगे अगे बढ़ते हैं दूसरा खेजूर के तरफ जो है भी लूज इसको अभी हम खोलेंगे नहीं हम खली इसका साइज होगा ठीक है इसको मार्केट में यह मोटा मोरी 1200-1314 सता का काटून पांच किलो का काटून है और यह लूज में रहाइसो तीन सो रुपया करके बिक्री होता है ठीक है तो इसके बाद यह है अलू खजूर यह है अलू खजूर इसको अभी खोलेंगे नहीं से भीक्क्री नहीं होगा इसलिए हम इसको खोलेंगे नहीं अगर कस्टूमर आप लोग आगनक करेंगे कि यह दोनों खजूर हमको रून के देखा व तो आगला वीडियो में इसको खोलें रून कहिए अम लोगों खैसा होता है उभी देखांगे इसके बारे में हम बतांगे आप लोग इसको बोलते हैं आलू खझूर में जो कि यह वाला खझुर जो है यही इसके अंदर में है यह 1000 से लेकर करके 1200 रुपिया का है और इसमें 10 डुट यह पांच इसमें 10 किलो यह भी आप हमको फोन करके मांगा सकते हैं कही पर भी यह माल पहुंच जाएगा और लोग को बताई दिया हूं तो मैं चीज खजूर का वीडियो था तो इतना ही है मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजिएगा ताकि आगे जाके हम और वीडियो बनाने के लिए अब लोग को अच्छा लगे इसलिए हमको मोटिवेट करने के लिए आप लोग लाइक या जरूर कीजिए और यह देखिए पीछे सब काजू यह सब परावा इसके बारे में वीडियो बहुत दिनों से बोलड़ा हूं बनाओंगा अभी इसके लिए भी एक वीडियो अभी मेरा आएगा खाल इसने सब्सक्राइब बारे में भी वीडियो आएगा एक खाली काजू के उपर काजू उसके बाद एक और वीडियो आएगा अभी फिलाल नेक्स्ट वीडियो काजू का ही आएगा ठैंक्यू ठैंक्यू फॉर वाच